शुरू करने से पहले थोड़ी भगवान की स्तुति कर लेते हैं। मेरे साथ ही अपने मन में रिपीट करना प्लीज़। सबसे पहले वंदे कृष्णम जगत गुरुम। भगवान वासुदेव को कोटि कोटि प्रणाम, कोटि कोटि प्रणाम। गुरुओं के गुरु, हम सबके गुरु। भगवद गीता कैसे शुरू होती है? सबसे पहला शब्द क्या है जब आप भगवद गीता खोलते हैं तो? ऑफ कोर्स पहले अथ प्रथमोध्याय आएगा और उसके बाद पहला शब्द आ रहा है धृतराष्ट्र। धृतराष्ट्र उवाच, धृतराष्ट्र ने कहा। क्या कहा? धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत्सवः मामका पांडवाश्चैव किम अकुर्वत संजय। आपको शायद याद होगा कि जब हमने शुरू में व्हाट्सएप में हम इकट्ठे हुए तो मैंने एक बात कही थी कि हम कोवन्स के ऊपर विचार करेंगे। कोवन्स ऐसे वाक्य जो आपको एकदम स्तब्ध कर देते हैं, आपको सोचने पे मजबूर कर देते हैं, आपके मन की सब हलचल, सब स्पंदन खत्म कर देते हैं। जैसे ही आप सुनते हैं, एक उदाहरण देता हूं। चैतन्य महाप्रभु को किसी ने पूछा कि मैं नित्यानंद जी के पास मिलने जा रहा हूं, पर वहां कई लोग होंगे, वहां मैं कैसे पहचानूंगा कि नित्यानंद जी कौन हैं?
चैतन्य महाप्रभु ने कहा, बस एक बार कृष्ण बोल देना वहां जाके, तुम्हें पता लग जाएगा कि नित्यानंद कौन है। तो वो व्यक्ति गए उस घर में जहां कुछ लोग थे, वहां उन्होंने केवल कृष्ण नाम का उच्चारण किया। उसको सुनते ही नित्यानंद जी एकदम चुप हो गए, अश्रुधारा बह चली, प्रेम में पूरी तरह डूब गए, भाव विभोर हो गए, आंखें बंद हो गई, कृष्ण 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 कृष्ण। ये होता है कोवन, ये होता है कोवन का पर्पस। वो फिजूल के विचार कि पहले अंडा था कि पहले मुर्गी थी, वो छोटी बातें हैं। जब आप एक शब्द सुने, वाक्य सुनने की भी बात नहीं है यहाँ पे, एक शब्द कान में पड़ा और आप बिल्कुल चुप हो गए, अवाक हो गए, मन एकदम अंदर चला गया और गहन विचार शुरू हो गया। हर शब्द का, हर दृश्य का एक साधक की जिंदगी में ये महत्व होना चाहिए। जब भी हम कुछ पढ़ें, मनन करें, स्वाध्याय करें, ऐसे करना है। अब धृतराष्ट्र उवाच सुनने की भी जरूरत नहीं है, धृतराष्ट्र पे ही रुक जाते हैं, समझने की चेष्टा करते हैं कि Gita इस शब्द से शुरू क्यों हुई, क्या कारण है। वेद व्यास जी ने धृतराष्ट्र शब्द से Gita क्यों शुरू करी? वेद व्यास जी चाहते हैं कि जो जो Gita के या जनरली देखें तो अध्यात्म के अधिकारी नहीं हैं, पहले तो उनको ही छांट दें।
ये कोई ये कोई फिक्शन नहीं है, कोई कहानी भर नहीं है कि थोड़ी देर के लिए मौज मस्ती के लिए पढ़ ली, अच्छा समय व्यतीत हो गया। ये एक एक शब्द जीवन बदलने वाला है। तो जब मैंने धृतराष्ट्र के ऊपर सोचा कि इससे क्यों शुरू की गई Gita, तो समझ में कुछ बातें आई। ये तो इतना बड़ा ज्ञान का सागर है कि सब कुछ समझ किसी को नहीं आ सकता। श्री रामकृष्ण भी कहा करते थे कि जो शुकदेव आदि हैं वो बड़े बड़े चींटे हैं, एक चीनी का पहाड़ है, वहां पर जाके वो दो चार पांच दाने उठा लाते हैं। जो अध्यात्म है, परमात्मा जो हैं, उस पूरे के पूरे समझे नहीं जा सकते हैं। बस हम तो बहुत छोटी छोटी चींटियां हैं, थोड़ा बहुत समझ आ जाता है कहीं। क्या क्या ऐसे धृतराष्ट्रीय गुण हैं जिन्हें हमें जीवन से निकालना है, जिनके रहते अध्यात्म में स्थिति तो दूर की बात है, मन की शांति प्रसन्नता भी नहीं मिलने वाली, जिंदगी भी खुशहाल नहीं होने वाली। जो हम अकारण शांति, अकारण प्रेम की बातें करते हैं, मुक्ति की बात, वो केवल बात ही रह जाएगी। पहले इन गुणों को एक एक करके अपने मन से निकालें, मनन करें। धृतराष्ट्र को जब हम सोचते हैं, धृतराष्ट्र, गांधारी, दुर्योधन, ये तीनों का एक मिक्सचर समझ लो। इनमें कैसे वो अवगुण हैं, कौन से वो अवगुण हैं जिन पे हमको तवज्जो देनी है, जिन पे हमको सोचना है कि हमारे जीवन में तो नहीं है कहीं ये। तो पहली बात जो दिमाग में आती है कि धृतराष्ट्र मोह से भरा हुआ है। मोह क्या होता है? मेरापन, गाढ़ा संबंध मानना और उस कारण से आप कुछ भी कर सकते हैं जिसके साथ संबंध माना है उसके लिए।
आप एक अविचार की स्थिति में चले जाते हैं। आपकी विचार शक्ति, जो डिस्क्रिमिनेटिव फैकल्टी है आपके मन की, बुद्धि है जो, वो बहुत ही स्थूल हो जाती है। उसकी तीक्ष्णता, उसकी सटलिटी, उसकी फाइननेस, उसकी ब्यूटी, वो सब चली जाती है। हमने एक्स फैक्टर की बात समझी थी, हमने एम फैक्टर की बात भी समझी। हम में से कुछ ने एम फैक्टर के ऊपर भी काम करना शुरू किया। क्या है एम फैक्टर? मेरापन। जहाँ मेरापन स्ट्रांग होगा वहाँ गलतियाँ होंगी ही। भगवान कहते हैं तेरहवें अध्याय में, असक्तिर अनभिष्वंग पुत्र दार गृहादिषु। आसक्ति होना पुत्र, स्त्री, पुरुष, संबंधी, घर, धन आदि में। जब आपकी आसक्ति बहुत गाढ़ी है तो आप गलतियाँ करते हैं, आप बहुत सुखी दुखी होते हैं, अधिकतर दुखी, कभी-कभी थोड़ा सुख भी आ ही जाता है। पर यह बात पक्की है, चाहे सुखी हो चाहे दुखी हो, मन चंचल रहता है, मन सदा विचलित रहता है, स्थिरता नहीं आ पाती जब आप मोहग्रसित होते हैं। जिस व्यक्ति या वस्तु के प्रति आपका मोह है, बस वो ही आपके दिमाग में पीछे बैकग्राउंड में एक नॉइज की तरह चलती रहती है। धृतराष्ट्र के मन में दुर्योधन ही चलता रहता है। किसी तरह दुर्योधन खुश हो जाए, माँ-बाप भी होते हैं ना, तो किसी तरह बच्चे खुश हो जाएँ, किसी तरह संबंधी खुश हो जाएँ, किसी तरह हस्बैंड खुश हो जाए, किसी तरह वाइफ खुश हो जाए, किसी तरह बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड खुश हो जाएँ। आपकी, जैसे मैंने अभी कहा कि बुद्धि ये समझ नहीं पाती है क्या ठीक है क्या गलत है। धृतराष्ट्र की बुद्धि जब वो इतना मोहग्रसित है, ये समझ नहीं पा रही है कि क्या ठीक है क्या गलत है। अब मोह का कॉन्सिक्वेंस क्या है? अन्याय। पहली बात, हम अपने मनों में झांकें, कितना मोह भरा पड़ा है हम में, ये खुद से पूछें। कैसे पता लगेगा इसका क्या क्राइटेरिया रहेगा, कैसे समझ आएगी कि किन व्यक्तियों के वस्तुओं के विचार बार-बार आते हैं आप, जो आपको छोड़ते ही नहीं है, वहां वहां आपकी आसक्ति है, वहां वहां आपकी अपेक्षाएं रखी हुई होगी, वहां वहां आपके आग्रह रखे हुए होंगे। हम सब में किसी के मन में अमेरिका के प्रेसिडेंट की बात क्यों नहीं आती है? उससे मोह नहीं है हमारा, हमको जरा फर्क नहीं पड़ता। इंग्लैंड का प्राइम मिनिस्टर होगा, अपने घर में होगा, हमें जरा फर्क नहीं पड़ता। पर जहां जहां हमारा मेरापन है, जहां जहां हमारा एम फैक्टर है, वहां वहां हमने समझा था, आपको याद होगा, हमारी कंडीशनिंग्स एक्टिवेट हो जाती हैं। अगर किसी के मन में ये विचार है, ये कंडीशनिंग है कि बहुत धन होना चाहिए, इससे सुख मिलेगा, सोसाइटी में आपका नाम होना चाहिए, इससे सुख मिलेगा, ये आपके मन में एक कंडीशन है, एक प्रोग्राम है जो आपने अपने एनवायरनमेंट से एब्जॉर्ब किया है। आप जिस स्कूल में जाते हैं, जिस ऑफिस में जाते हैं, जिस आस पड़ोस में उठते बैठते हैं, जो परिवार में रहते हैं, जो टीवी देखते हैं आप, जो सोशल मीडिया आप देखते हैं, हर जगह एक सिमिलर सी बात कही जा रही है। ज्यादा पैसा होगा तो ज्यादा सुख होगा, आपका नाम होगा अगर सोसाइटी में तो आप ज्यादा सुखी होंगे। आप विचार नहीं करते, आप इस बात को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, मान लेते हैं। अब जब आपने ये बात मान ली तो ये न केवल आप अपने ऊपर अप्लाई करते हैं, आप उन लोगों पे भी अप्लाई करते हैं जिनसे आपको मोह है। तो धृतराष्ट्र क्या कर रहा है कि राज्य का बहुत महत्व है, राजा होने का, राजा पने का। तो वो चाहता है कि दुर्योधन राजा बने, क्योंकि दुर्योधन से आ सकती है उसकी, दुशासन से आ सकती है, वो युवराज बने। अब इस इच्छा को लेकर वो कुछ भी अन्याय करता है। अपने मनों में झांकें, धृतराष्ट्र सिखा रहा है हमें।
सब कुछ परमात्मा का। नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी। हाथ खड़े कर दें। सकल संपदा, सब संपदा जो भी है इस जीवन में आपका प्रसाद है, मैं तो मुनीम हूं। जो इर्द गिर्द आपने लोग दिए हैं, मैं तो एक नैनी की तरह काम करना है मुझे। श्री रामकृष्ण कहते थे जैसे घर की मेड होती है, वो आके कहेगी मेरा बच्चा मेरा बच्चा, पर वो दिल में जानती है कि कल ही नौकरी से भी निकाला जा सकता है। मेरा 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 ये झूठ है। एक अकाउंटेंट है या मुनीम है, वो किसी को बाग बगीचे दिखा रहा है अपने मालिक के, भाई ये हमारे बाग हैं, इतने एकड़ जमीन हमारी है, ये पूरा गांव हमारा है, इतना धन है हमारे पास और वगैरह वगैरह। पर वो दिल में जानता है कि ये केवल बात भर है, सच नहीं है ये। सच क्या है? ये उनका है, ये मालिक का है। धृतराष्ट्र को प्रणाम। उससे शिक्षा मिलती है कि मेरा कुछ भी नहीं है, सब मालिक का है। हम में से कुछ लोग ऐसे हैं जो कहेंगे ये मालिक वगैरह की बातें कहाँ से आ गईं, ऐसा कुछ होता नहीं है, परमात्मा, गॉड, ये कुछ एग्जिस्ट नहीं करता है, ये मनगढ़ंत बातें हैं। मेरा कोई तर्क नहीं है, मैं कुछ नहीं समझाना चाहता किसी को, केवल एक चीज पूछ लूंगा, तुम क्या पांच मिनट तक मन को पूर्णतया निस्पंद कर सकते हो? तब बात करना। उससे पहले केवल निरी बकवास है। कोई कहता है भगवान है, कोई कहता है नहीं है। जो कहता है हैं उसको भी नहीं मालूम वो क्या कह रहा है, जो कहता है नहीं है उसको भी नहीं मालूम वो क्या कह रहा है। बस मन में एक विचार आया, बोल दिया, बक दिया। हम में से कितनों का अनुभव है कैसे वो हाथ में उठाकर हमारे को हमारा जीवन चलवा रहे हैं, हमारे को प्यार कर रहे हैं। एक एक परिस्थिति में उनका हाथ नजर आ रहा है। अब वो लॉजिक की बातें जो मैंने रिट्रीट में करी वो मैं साइड पे रख रहा हूं, वो सब भी चलेंगी साथ साथ में, पर उससे ज्यादा बड़ी बातें और भी करनी है हमें।
परम जो ज्ञान है उसका मनन करना है, उसको जीवन में उतारना है। केवल लॉजिक से नहीं होगा। रिट्रीट तो एक समझो, जब आप इंक्वायरी सीखते हैं वो आपको एक तरह से जैसे मछली को एक बेट सी होती है ना, आटा लटका दिया आपने एक कांटे के साथ, वो मछली आके वो आटे की तरफ आके फंसती है। तो ये इंक्वायरी वगैरह आपको <laughs> फंसवाने के लिए है, ताकि एक बार असर देख लो कि अध्यात्म का क्या असर होता है जीवन में। पर ये लास्ट बात नहीं है, एक्स फैक्टर लास्ट बात नहीं है, राग द्वेष लाइकिंग डिसलाइकिंग लास्ट बात नहीं है, कंडीशनिंग्स लास्ट बात नहीं है, वो तो केवल स्टार्ट है इस जर्नी का। लास्ट बातों में तो ये बात आती है, नाथ सकल संपदा तुम्हारी, मैं सेवक समेत सुत नारी, सीता राम चरण रति मोरे, अनुदिन बढ़ाओ अनुग्रह तोरे, ममता केवल राम से, समता सब संसार, न राग न द्वेष न रोष न दुख, दास भय भव पार। तो मोह पे आते हैं, अपने मनों में झांकें, अपने मोह को ढीला करें, परमात्मा को सबको अर्पित कर दें। आप देखो, मैं तो सेवक मात्र हूं, यहां सेवा करने के लिए आया हूं, और आपने समझा दिया है कि बिना आग्रह के सेवा करनी है, बिना इच्छा के सेवा करनी है, बिना अपेक्षा के सेवा करनी है। Joy awareness love I equal C, ये मेरा मूल मंत्र है। इस स्थिति में रहकर सेवा करनी है, कुछ पाने के लिए नहीं, कोई अपेक्षा रख के नहीं। धृतराष्ट्र ये कर ही नहीं सकता, इसको समझो। जब इतना मोह होता है तो बुद्धि बहुत जड़ होती है, बुद्धि में सूक्ष्मता रहती ही नहीं है, ये चीजें समझ ही नहीं आ सकती हैं। तभी हमने तमस रजस सत्व को अच्छी तरह समझा था कि जहां तमस और रजस की इतनी अधिकता हो वहां अध्यात्म ज्ञान वो ऐसे पड़ेगा जैसे श्री रामकृष्ण कहते थे, एक पत्थर को आप नदी में रख दो, पानी में रख दो कई दिन के लिए, वो पत्थर क्या पानी एब्जॉर्ब कर लेगा? जड़ है वो, जो ये बुद्धि है ये भी जड़ है, ये एब्जॉर्ब नहीं कर सकती।
एक सेकंड के लिए अपने मनों में झांकें और भगवान से प्रार्थना करें, हे प्रभु मेरी आसक्तियां हटाओ, मेरा मेरापन हटाओ, बहुत हो गया, अब इसके अंदर मेरे को खोए नहीं रहना है हमेशा, मुझे फ्री करो, मुझे मुक्ति दो इनसे, मुझे अनन्य भक्ति दो, मैं किसी से अन्याय न करूं, मेरा खुद का नुकसान हो जाए थोड़ा, मुझे कोई परवाह नहीं है, पर मेरी वजह से कोई भी अन्याय न हो। जो आज तक हुआ होगा जाने अनजाने, मैं हाथ जोड़कर माफी मांगता हूं। मोह, अन्याय, तीसरी बात है हठ धर्मिता। ये दोनों में, धृतराष्ट्र में और उसके कुपुत्र में हठ धर्मिता, हठी हैं। ऐसे व्यक्ति कभी किसी रैशनल आर्गुमेंट को स्वीकार ही नहीं कर सकते हैं। जो भी उनका मन कह रहा है उसके अगेंस्ट में आप कुछ बोल देंगे, आप कुछ तार्किक बात कर देंगे, लॉजिकली आप कुछ समझाने की कोशिश करेंगे, वो नहीं मानेंगे। बीच-बीच में कर्ण दुर्योधन को कहता है कि क्यों इस शकुनी की बातों में आ रहा है, तो हम योद्धा हैं, युद्ध क्यों नहीं करते? वो थोड़ी देर के लिए, एक क्षण भर के लिए मानता भी है, पर फिर शकुनी की बातें हावी हो जाती हैं और वो ऐसे ऐसे अन्याय करता है। और धृतराष्ट्र की नजर के नीचे केवल दुर्योधन गलती नहीं कर रहा, जो उसको सहमति दे रहा है। अगर धृतराष्ट्र चाहे तो ये रोक सकता है, वो राजा है, पर वो नहीं रोकता। पांडवों को विष दिया जाता है, भीम को विष दिया जाता है, लाक्षागृह में उनको जलाने की कोशिश की जाती है और ऐसा सब लोग मानने भी लग जाते हैं कि वो सब मर गए उसके अंदर। फिर द्रौपदी का पूरा प्रकरण आता है, कपट से उनको जुए में हराया जाता है। फिर बारह वर्ष प्लस फिर एक साल अज्ञातवास, वो सब होता है।
और उसके बाद भी कहते हैं वापस चले जाओ, कुछ नहीं देंगे हम। एक के बाद एक अन्याय हो रहा है। दुर्योधन को समझाने की बड़ी चेष्टा की जा रही है। भीष्म पितामह आते हैं, विदुर आते हैं, द्रोणाचार्य आते हैं, धृतराष्ट्र को समझाने की कोशिश की जाती है, बट हठ धर्मिता, वो हाथ नहीं रखने देते किसी बात। हम अपने अंदर देखें, एक जो पोल स्टार है ना, जो डायरेक्शन है लाइफ की, वो तो भगवत प्राप्ति ही है। पूर्णतया अहंकार का विलय, इससे कम कुछ नहीं। अनन्य भक्ति, पूर्ण समर्पण, और उसके लिए जो साधना है उससे ऊपर कुछ भी नहीं। तब इसके रास्ते में हठ धर्मिता न आने दें। जब बुद्धि के बारे में श्री कृष्ण बता रहे हैं 18वें अध्याय में, तो सात्विक बुद्धि बताते हैं, फिर राजसिक और तामसिक बुद्धि बताते हैं, जिसमें अधर्म को धर्म मानना ये प्रमुख होता है। दुर्योधन भी आर्गुमेंट्स देता होगा अपने इर्द गिर्द के लोगों को, भीष्म पितामह को देशभक्ति के आर्गुमेंट होते होंगे उसके कि ये देश के आप रक्षक हैं, आप सेनापति हैं। अब भीष्म पितामह भी मोह में हैं, उनका धृतराष्ट्र का मोह पुत्र के प्रति है और भीष्म पितामह का मोह राज्य के प्रति है। मेरा राज्य, मेरापन आ गया ना, राज्य से संबंध माना हुआ है और उस संबंध के कारण वो धर्म अधर्म जो असली में न्याय अन्याय है, ठीक गलत है, उसको वो ताक पे रख देते हैं। द्रोणाचार्य भी यही गलती कर रहे हैं। यहां पर भी मेरापन, मैंने इनका नमक खाया है, तो न्याय अन्याय की बात को वो नजरअंदाज कर देते हैं। द्रौपदी का वस्त्र हरण हो रहा है, भीष्म बैठे हैं, द्रोण बैठे हैं, धृतराष्ट्र और दुर्योधन आदि तो नालायक हैं ही, पर मोह की आप देखो चरम सीमा। ये दो महारथी द्रोण और भीष्म ऐसे हैं कि एक हुंकार भर दें तो दुर्योधन का पेशाब निकल जाए, पर वो चुप हैं। मैंने नमक खाया है। मेरापन किसके साथ है? राज्य के साथ।
वहां गलती हो गई। ये चीजें इतनी सूक्ष्म है ना, ये भगवत कृपा से ही समझ आती हैं। तो हठ धर्मिता छोड़नी है। हमारी जो रैशनैलिटी है, बुद्धि दी गई है, जो हमें डिस्क्रिमिनेटिव फैकल्टी बोलते हैं, विवेक बोलते हैं, उसका गाइड क्या होना चाहिए? शास्त्र। और शास्त्रों में भी मैंने आपको समझाया था, स्मृति होती हैं जो चीजें बदल सकती हैं समय के साथ। आप तिलक ऐसे लगाना है कि ऐसे लगाना है, मंदिर में चप्पल के साथ जाना है कि बिना चप्पल के जाना है, यज्ञ में आहुतियां सीधे हाथ से देनी है कि उल्टे हाथ से देनी है, आहुति में घी डलेगा या गुग्गल डलेगा या क्या डलेगा, ये सब सेकेंडरी बातें हैं, इनकी बात नहीं हो रही है। शास्त्र का अर्थ है श्रुति, जो परम सत्य हैं, जो कभी बदलते नहीं हैं। हर काल में हर देश में वो सत्य सत्य ही रहते हैं। तो हठ धर्मिता छोड़ें और अपनी जो बुद्धि है उसको शास्त्रों पर, श्रुति पे आधारित करें। वो कहाँ पता लगेगा? वो आपको उपनिषद हैं, Gita है, रामायण है, और जो रियलाइज्ड सेंट्स हैं, श्री रामकृष्ण हुए, रमणा महर्षि हुए, जिन्होंने उस परम अवस्था को अनुभव किया है, उसमें स्थिति पाई है, उनकी बातें कहीं गलत नहीं पाओगे आप उनको। एक बार श्री रामकृष्ण का कथामृत पढ़ के देख लो, लीलामृत पढ़ के देख लो, रमणा की वाणी देख लो। स्वामी विवेकानंद कुशाग्र बुद्धि थी उनकी, पर श्री रामकृष्ण के सामने हाथ जोड़ के बैठ जाते थे। यहां मेरी तर्क नहीं चलता, यहां अब अनुभव की बातें हैं। अनुभव के सामने तर्क हाथ जोड़ता है। तो हठ धर्मिता छोड़नी है। फिर चौथी बात है कि धृतराष्ट्र सिंपैथी सीकर है, हर एक के सामने अपनी लाचारी सी दिखाता है। हाय मैं कितना कितना लाचार सा हूं, आंखें भी नहीं हैं, देख भी नहीं सकता।
अपने रोने नहीं रोने हैं हमें, धृतराष्ट्र नहीं बनना है। किसकी जीवन में मुश्किलें नहीं होती हैं? सबके जीवन में होती। उनको एक वीर की भांति सॉल्व करना है। क्या श्लोक है वो? यम ही न व्यथन्त्येते पुरुषम पुरुषर्षभ सम दुख सुखम धीरम सोमृत तत्वाय कल्पते। जो व्यथित नहीं होता, यम ही न व्यथन्त्येते पुरुषम पुरुषर्षभ, वो पुरुषों में जो महान पुरुष है, स्त्रियों में जो महान स्त्री है, सम दुख सुखम धीरम, दुख और सुख में सम, शांत, पॉइज्ड, इक्वानिमस। भगवान का विधान कभी गलत नहीं है, या सिखाने के लिए है, अनासक्ति देने के लिए है, या भक्ति बढ़ाने के लिए है। जो भी रियलिटी है उससे मन को व्यथित नहीं होने देना है। जब आप मन इस तरह का स्ट्रांग बना लेंगे तो ये सिंपैथी सीकिंग बंद कर दें, ये हो ही जाएगी खुद। जैसे जैसे आपका ध्यान गहरा होगा, ये कमजोरियां स्वतः छुटती जाएंगी। फिर धृतराष्ट्र में और क्या है? कंफ्यूजन की स्थिति भी है थोड़ी सी। कंफ्यूजन का यहां क्या अर्थ है कि अगर उसके दिल से पूछो तो वो नहीं चाहेगा कि युद्ध हो, पर वो ये जरूर चाहता है कि इंद्रप्रस्थ वापस न दिया जाए। अब ये दोनों बातें हो नहीं सकती हैं। श्री कृष्ण दूत बनकर आते हैं, शांति दूत बनकर आते हैं। हर चीज से सीखो। वो अपनी तरफ से बहुत ही क्लियर प्रस्ताव देते हैं कि उन लोगों ने भाई तेरह साल का वनवास ले लिया है, अब आप उनको राज्य दे दो। मेरा बेटा मान, ये कोई तर्क हुआ? ये मानता नहीं है, ये कौन सी बात हुई? फिर श्री कृष्ण कहते हैं चलो पांच गांव ही दे दो। ये भी उनकी एक चाल ही थी, ऐसा समझो, क्योंकि यहां पर भी उनको मालूम था कि दुर्योधन मना करेगा।
अब उनको अधर्मी का नाश करना है, ये उन्होंने ठान लिया है। तो ये लास्ट रिजॉर्ट भी मना करवा दिया। धृतराष्ट्र के सामने हो रहा है ये सब, वो लाचार बन के बैठा हुआ है, मैं क्या कर सकता हूं, मेरी बात ही नहीं सुनता है। उसके बाद श्री कृष्ण अपना विराट रूप दिखाते हैं। जब दुर्योधन उनको गिरफ्तार करने का ऑर्डर देता है, अपने सैनिकों से बोलता है इस ग्वाले को गिरफ्तार कर लो, बंदी बना लो, तो श्री कृष्ण अपना विराट रूप दिखाते हैं। वहां सब चकाचौंध हो जाता है, किसी को कुछ सुध बुध नहीं रहती। ये सब होने के बावजूद भी धृतराष्ट्र को समझ नहीं आ रही है कि युद्ध में मैं हारा पड़ा हूं। तो कंफ्यूजन की बात हो रही थी, इनडिसाइसिवनेस की बात हो रही थी कि शायद जीत जाएं, शायद, ये, ये जो शायद और काश के शब्द है ना, काश ऐसा हो जाए, ये केवल आपके कंफ्यूजन को जताते हैं। आपको अपने जो भी स्टेप्स लेने हैं जीवन में, फर्मली लेने हैं, क्लियरली लेने हैं। ये काश और शायद ये दुखदाई होते हैं। धृतराष्ट्र, काश ऐसा हो जाए, काश ऐसा ना हो, काश कि ये राज्य मिला रहे और पांडव मान जाएं, चले जाएं वापस, क्या जा रहा है उनका, दोबारा से चौदह वर्ष तेरह वर्ष चले जाएं। जिंदगी ऐसे नहीं चलती है। अपने जीवन से भी काश निकाल दो। पीछे शायद अमित होंगे अभी, हमारी बात हो रही थी रोहित से, तो वहां लास्ट में कहां पे पहुंचे थे हम? काश, काश कि ऐसा हो जाता। उसका परिणाम क्या है? दुख है, क्योंकि अंतर्दृष्टि आपकी सूक्ष्म नहीं है। आपको ये समझ, यही बात आ रही है कि बाहर से सुख आता है, किसी व्यक्ति से, किसी परिस्थिति से, किसी अवस्था से, किसी कार्य से, किसी ऑब्जेक्ट से, कार्यफल से, स्थान से। उसको आप बिल्कुल ठीक मान के बैठे हुए हो। आपकी जो ये बुद्धि बता रही है कि सुख बाहर से आता है। आप अंतर्दृष्टि बनाना नहीं चाहते, मन पे काम करना नहीं चाहते, तो आपको ये समझ ही नहीं आ सकता कि जो काश वाली वृत्ति है वो दुख उसका परिणाम है।
जो इफ एंड बट, अगर मगर जब करते हैं ना, तो मतलब हमारी क्लैरिटी में कमी है, हम एक तरफ नहीं हो रहे हैं, दो नावों में सवार रहना चाहते हैं। युद्ध ना हो और राज्य मिला रहे, राज्य बिना छूट, ये दो नावें नहीं मिली कर, मिला करती हैं। युद्ध करना है तो वीर की भांति करो, एक योद्धा की भांति लड़ो, और अगर समझ आ जाता है कि ये अन्याय है तो दे दो उनका राज्य उनको वापस। तो हम अपने जीवन में क्या सीखना है, हमें ये कंफ्यूजन की काश वगैरह की जो अगर मगर की स्थितियाँ हैं इनको छोड़ते हैं। पहले श्लोक में पहला शब्द क्या है? धर्म। धर्म क्षेत्रे। धृतराष्ट्र केवल बकवाद कर रहा है, बकवास कर रहा है। वो अपने मन को एक ढाढ़स सा देना चाहता है, एक खुशवहमी में रहना चाहता है कि मैं धर्म क्षेत्र में युद्ध कर रहा हूँ, मैं धर्म की तरफ खड़ा हुआ हूँ। आप मनस्थिति देखो कि हम कैसे खुद को गलत वहमियों में रखते हैं। दूसरों पे हम अत्याचार करते हैं शायद देशभक्ति के नाम पे। ये धर्म होता है। अपनी कम्युनिटी को के साथ आप संबंध मानते हैं और दूसरी कम्युनिटी को मारते हैं, ये धर्म होता है। हम अपनी अंतर्दृष्टि तीक्ष्ण करें। धर्म क्या है जो हमने समझा था, उसके कई एस्पेक्ट्स हैं। एक तो बहुत ही जो गौण एस्पेक्ट है वो है आपकी क्रिएटिव साइड, कि कोई सॉफ्टवेयर बनाने के लिए बढ़िया बना है, कोई फुटबॉल खेलेगा और कोई पेंटिंग करेगा और कोई होम मेकर है, कोई बिजनेस के लिए है और कोई सर्विस क्लास में है। जैसा आपको प्रकृति ने बनाया है। अब मेरे जैसे व्यक्ति को अगर आप कहो सॉफ्टवेयर बनाए तो मुझे कुछ समझ नहीं आता। मुझे तो ये यूट्यूब का ये चैनल चलाने में भी इतनी मुश्किल होती है।
आइंस्टाइन को कह दो तू पेंटिंग कर दे, या मेसी को कह दो भाई तू थोड़ा सा फिजिक्स पढ़ा दे किसी को या पढ़ ले, वो उसके लिए बने नहीं हैं। तो वो जो ग्रूव्स होते हैं आपके मन में, वो क्रिएटिव साइड है आप। किसी में बहुत शार्प होंगे, किसी में कम शार्प होंगे, किसी में एक फील्ड के होंगे, किसी में दूसरे फील्ड के होंगे। पर इसका केवल आपके समय को अच्छा व्यतीत करने तक ही इसका प्रयोग है, उपयोग है। बस आपके सुखी दुखी रहने से ज्यादा फर्क नहीं पड़ता कि आप पेंटर हैं कि आप फिजिसिस्ट हैं। धर्म का दूसरा एस्पेक्ट आता है कल्याण की भावना सबके लिए। एक ऋषिकेश में संत हुआ करते थे, उनसे एक प्रश्न पूछा किसी ने कि धर्म क्या है? तो उन्होंने कहा कल्याण की भावना, सबके कल्याण की भावना, यानी कि निस्वार्थता, सेल्फलेसनेस, सेवा करना। तो एक श्लोक हमने समझा था कि beyond the self is the family, family वालों की सेवा करना। Beyond the family is the community, आसपास के, आस पड़ोस के लोगों की और जो भी हमारी कम्युनिटी में लोग हैं उनकी सेवा करना। Beyond the community is the country, beyond the country is the world, and beyond the world is the highest self, परमात्मा। ये इसके स्टेप्स हैं, चरण हैं। तो दिल बड़ा करना, बड़प्पन लाना अपने विचारों में, अपने दिल में, ये धर्म है। पर ये भी लास्ट स्टेट नहीं है धर्म की। फिर आता है मनन, श्रवण और मनन, सत्य का स्वाध्याय करना और उस पे गाढ़ा मनन करना, जीवन में उतारना, अपने मन पे काम करना, जिसे साधना कहते हैं। मन भागेगा वापस लेके आना, मन फिर भागेगा वापस लेके आना, और उसको सही बुद्धि से, सही ज्ञान से वापस लेके आना।
ये धर्म है। साधना के पहले चरण में मन को वश करने की ही बात की जाती है। हजार जगह पीछे ये भाग रहा है, हजार वस्तुओं के, व्यक्तियों के पीछे। मन के अंदर धुआं ही धुआं भरा हुआ है, शोर ही शोर भरा हुआ है। उसको शांत करना और उसके लिए जो जो भी स्टेप्स जरूरी हैं, जहां जहां से भी अनासक्ति जरूरी है, उस सारे को करना, जीवन में लाना। और फिर जो लास्ट चरण आता है, अब मन शांत हो गया तो परमात्मा में मन का विलय। श्री रामकृष्ण कहते हैं शुद्ध बुद्धि, शुद्ध मन और आत्मा एक ही वस्तु है। जितना ये शुद्ध होता जाएगा, प्योर होता जाएगा, उतना वो अपने स्वरूप से, अपने स्रोत से, अपने सोर्स से एकात्म भाव का अनुभव करता जाएगा और फिर उसमें स्थिति और फिर परमात्मा में, अनंत में विलय हो जाना, ये धर्म है। धृतराष्ट्र क्या कर रहा है? बिल्कुल उल्टा, इससे धोखा दे रहा है, अन्याय कर रहा है। दुर्योधन भी वही कर रहा है, पर बात धर्म की करते हैं। ये धर्म नहीं है भाई। एक बार छोटा सा रिकैप कर लें। साधना में अग्रसर होना है, यानी मन प्रसन्न, मन शांत और भक्ति में, ज्ञान में अग्रसर होना है, तो ये धार्तराष्ट्रीय जो गुण हैं, अवगुण हैं, इन्हें छोड़ना पड़ेगा। मोह, एक्स फैक्टर्स और एम फैक्टर्स, आसक्तियां, हठधर्मिता, अन्याय, कंफ्यूजन, फिकल माइंडेडनेस, क्रोध, सिंपैथी सीकिंग, वो विशफुल थिंकिंग, काश काश काश, अपने जीवन में फर्मनेस लानी है, करेज, फियरलेसनेस लानी है, तब अग्रसर हो पाएंगे। एक छोटी सी इंक्वायरी करते हैं।
कम से कम हम लोगों में दो जनों के, बहुत सारे और भी हो सकते हैं, पर प्रमुखतः दो जनों के मनों में ये विचार तंग कर रहे हैं कि काश मेरा हस्बैंड मेरे को समझ पाता, काश कि ये दूरियाँ न बनती, काश कि वो जो इतनी गलतियाँ कर रहा है, संबंध को ऐसा बिगाड़ दिया है, वो न करता, काश कि हम इस स्थिति तक ना आते कि अब हम अलग-अलग रहने लग गए हैं और पूरी तरह अलग होने की बातें हो रही हैं। मैं प्रश्न करूँगा, आप इसके उत्तर अपने आप मन में देना, बीच-बीच में कहीं जरूरत हो तो मैं भी हेल्प करूँगा। और बाकी लोग उनके जो अपने इश्यूज हैं उन पे ये अप्लाई करेंगे प्रश्न। आप मान लो आँखें बंद करके बैठे हैं या आँखें खोल के भी, और ये विचारों का तांता बन जाता है, एक बाढ़ सी आ जाती है कि काश मेरा हस्बैंड मुझे समझता और हम इस कगार पर आके खड़े न हो जाते जिस पे अब हम हैं। आपके मन में ये विचार आए, आप उनमें खो गए। ड्रीम और रियलिटी इन दिस मोमेंट, इस मोमेंट में मेरा मन इनमें खो गया। क्या अनुभव कर रही हूँ मैं? क्या ये स्वप्न है या सत्य है? मन के अंदर जो वृत्तियाँ उठी उनमें मैं जब खो गई तो वो स्वप्न ही कहलाएगा ना। आप जो अनुभव कर रहे हैं वो अपनी मनोवृत्तियों का ही कर रहे हैं। पर जब आप स्वप्न में खोए होते हैं तो ये बात समझ नहीं आ रही होती। आप उस सब को जो भी अनुभव हो रहा है सच मान रहे होते हैं।
Relevant in the moment, relevant, important, necessary. ध्यान से समझो कि यही मोमेंट है हमारी जिंदगी में जिसमें हम चाहें तो खुश रह सकते हैं, चाहें तो दुखी रह सकते हैं, और कुछ है ही नहीं। जो आपके मन में विचार भूत और भविष्य के भी आ रहे हैं, वो भी इसी मोमेंट में आ रहे हैं। चाहे वो विचार भूतकाल का हो, उसने ऐसा क्यों किया, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था, पर यह विचार घटा कितने बजे? अगर अभी मान लीजिए 9:45 हो रहे हैं, तो ये 9:45 पे ये विचार आया है आप, चाहे आया हो 10 दिन पहले के बारे में कुछ हुआ होगा या 10 दिन बाद के बारे में शायद कुछ हो जाए, पर हो तो 9:45 पे ही रहा है ना। उस 9:45 पे आप खुश हैं क्या? खुशी और गम का आपका क्राइटेरिया क्या है? आपकी बेस्ट पॉसिबिलिटी क्या है जीवन की? आपका बेस्ट वर्जन क्या है? हम में से बहुत इतने अच्छे साधक हैं, उनसे जब मैं ये पूछता हूं बेस्ट वर्जन की बात, तो वो कहते हैं अनन्य भक्ति, पूर्ण समर्पण, हर समय मैं परमात्मा को याद रख सकता। इस बेस्ट वर्जन को गाइड बनाते हुए, मन में रखते हुए अब पूछो कि क्या ये विचार इंपॉर्टेंट है? कितना गौण है, कितना छोटा है ये विचार। मैं चाहती तो थी अनंत में खुद को विलीन कर दूं, मैं चाहती तो थी परमात्मा के प्रेम में खो जाऊं, मैं चाहती तो थी इसकी सदा आनंद में रहूं, प्रेम में रहूं। ये विचार क्या मेरे को उसमें रख रहा है? नहीं रख रहा है। तो दोनों में से अगर मेरे को पूछा जाए कौन सा विचार चाहिए, प्रेम का, भक्ति का, सत्य का, या दूसरा बंदा समझ लेता तो कितना अच्छा होता, ये चीजें ना हुई होती तो कितना अच्छा होता, ऐसा ऐसा हो जाए फ्यूचर में तो कितना अच्छा हो। वही धृतराष्ट्र वाले गुण, काश कि ऐसा न हुआ होता और काश कि ऐसा हो जाए। Let go, काश को छोड़ दो। कर्तव्य करना एक बात है और ये गलत वहमियों में जीना अलग बात है। इस काश को छोड़ दो।
useful in this moment? तुम इन विचारों में खोई हुई हो, इससे कुछ मिल रहा है क्या? क्या वो आपकी बात समझ रहा है? क्या सामने बैठ के डिस्कशन हो पा रही है? क्या ओपननेस है? दूसरा व्यक्ति अपनी हठ धर्मिता छोड़ रहा है? आपके तर्क को, आपके भावों को थोड़ा भी महत्व दे रहा है? क्या हो रहा है जब आप इन विचारों में खोए हैं? वो केवल फ्यूटाइल एक्सरसाइज है, कुछ नहीं हो रहा है, केवल आप खोए हुए हो और परेशान हो रहे हो। Is it conducive to peace? No, it is not conducive to peace. तुम शांत कहाँ हो? तुम तो दुखी हो। Am I out of it? खुद से पूछो। एक स्वप्न मात्र है, तुम्हारा जो सत्य है वो नित्य है। तुम इस शरीर में आई हो, ये बस ये साठ सत्तर अस्सी साल की बात है। ये साठ सत्तर अस्सी साल एक पड़ाव है, एक क्लास है, एक पाठशाला है। कुछ सीखने के लिए आई थी, अनासक्ति सीखने के लिए आई थी, भक्ति सीखने के लिए आई थी, ज्ञान लेने के लिए आई थी, और तुम क्या कर रही हो? सुखी दुखी हो रही हो, इच्छाओं में खोई हुई हो, अपेक्षाओं में खोई हुई हो, अगर मगर में, काश में खोई हुई हो। क्या मिल रहा है इससे? क्या पसंद नापसंद है आपकी? क्या इच्छा है, अपेक्षा है कि I would prefer, I would like, I want him to understand me, I dislike that he does not understand me. मैं पसंद करती हूं कि वो मेरे को समझे, मैं ये नापसंद करती हूं कि वो मेरे को नहीं समझता। मैं पसंद करूंगी कि हमारा प्यार फिर से बन जाए, मैं ये नापसंद करती हूं कि हमारा प्यार दोबारा से नहीं बन पा रहा। मैं ये पसंद करूंगी कि अगर वो उतनी गलतियां, उतनी बेवकूफियां न करता। मैं ये नापसंद करती हूं कि वो इतनी बेवकूफियां कर रहा था और मेरी बात सुन नहीं रहा था। दोबारा से ध्यान से देखो, जब आप विचारों में खोए हो, एक सपना चल रहा है, ये पसंद नापसंद, ये मनोवृत्तियां भी उसी सपने का हिस्सा हैं, ये भी सपना है।
अपने विजन को ना, पूरी लाइफ का विजन एक साथ देखो। ये छोटा सा पंद्रह मिनट का, दो दिन का, एक साल का विजन हटाओ, पूरी लाइफ को एक साथ देखने की कोशिश करो। और आपकी जो अनंत लाइफ है, जिसकी ये वाली लाइफ एक सबसेट है केवल, उस अनंत लाइफ को भी देखने की चेष्टा करो। ये छोटी छोटी चीजों के अंदर नहीं खोना है। और जहां तक आपकी बेस्ट पॉसिबिलिटी का, आपके बेस्ट वर्जन का अगर सवाल है, तो कुछ भी बड़ा नहीं है। केवल गोल चिड़िया की आंख, वो ही प्राप्त करना है मेरे को, वो ही बड़ी बात है। तो ये वाली अगर लाइकिंग्स डिसलाइकिंग्स रखती हो तो खुश रहती हो क्या? रोती रहती हो हर समय, डरती रहती हो, हाथ पैर ठीक तरह से काम नहीं कर रहे, मन ठीक तरह से सोच नहीं पा रहा है, बच्चों को भी देखना है, जॉब भी करनी है, करियर भी देखना है, पर मन में पीछे क्या है? ये शोर चल रहा है, अगर मगर काश का। शांति आती है इससे? शांति चाहती हो तो शांति के लिए क्या प्राइस देना है? अपेक्षाएं छोड़ दो, अगर मगर छोड़ दो, काश ये होता, काश ये हो जाए, छोड़ दो और परमात्मा को पूर्णतया समर्पित हो जाओ। समर्पण का क्या अर्थ है? बातें हम बहुत करते हैं कृष्ण भक्ति की, क्या अर्थ है उनको समर्पित होने का? निसंकल्प हो जाना, जैसे तेरी रजा, तेरी रजा में मैं खुश हूं, जहां तू ले जाए। श्री रामकृष्ण कहेंगे जहां मां बिठा दे, जो मां कराए। अगर कोई जा रहा है हाथ जोड़ दो, नहीं सुन रहा, तुम इसके अंदर खुद को गिल्टी मत मानो। तुमने, मैं जिनकी बात कर रहा हूं, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी है। पांडवों ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी, श्री कृष्ण ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी, खुद गए वहां पर, हाथ जोड़े धृतराष्ट्र के सामने, भीष्म पितामह के सामने। पर अब जब वो नहीं ही मान रहा तो जाने दो।
और खासकर अगर आपके जीवन में तामसिक राजसिक व्यक्ति हैं, ऐसे पीछे हट रहे हैं, जाने दो। आपकी जिम्मेदारी नहीं है उनको बदलना, आप बदल नहीं पाओगी। इतनी क्षमता तो भगवान में खुद में नहीं थी, नहीं तो वो दुर्योधन को बदलना देते, धृतराष्ट्र को बदलना देते। उनकी लीला ऐसे ही चलती है, स्वभाव नहीं बदलते हैं आसानी से। उसके लिए खुद बहुत साधना करनी पड़ती है और अपनी गलतियों का एहसास मानना पड़ता है, एहसास करना पड़ता है। और यहाँ कौन अपनी गलती मान रहा है? जो पूर्णतया सेंसुअलिटी में डूबे हुए हैं, तमस में डूबे हुए हैं, उनसे हम अपेक्षाएं कर रहे हैं। हमसे बड़ा मूर्ख नहीं हो सकता कोई। तो अपनी प्रायोरिटीज ठीक करें। अगर छोटी मोटी इच्छाएं पूरी हो भी जाती हैं ना, तो स्थायी पूर्णता नहीं मिलती है। थोड़ी देर के लिए एक सांत्वना सी होती है, सोलेस सा होता है, रिलीफ सी होती है। उसके बाद मन फिर से उठ के बाहर आ जाता है और फिर से आप नए एक्स फैक्टर्स क्रिएट कर लेते हैं। किसी ने बहुत अच्छा लिखा, पीछे मैं दिल्ली में था तो एक किताब में एक पैराग्राफ पढ़ा, बहुत खूबसूरत। किताब का नाम है अनटेथरिंग द सोल, माइकल सिंगर की है। तो वो क्या कहते हैं माइकल सिंगर कि प्रॉब्लम मन में थी, आप उसको बाह्य चीजों से या व्यक्तियों से ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। ये नहीं होता होता है। मन की प्रॉब्लम मन को ठीक करने से ही ठीक होगी। और जब आपकी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं ना, तो आप अपने आप को विजयी मानने लग जाते हैं। असल में आप हार गए, क्योंकि प्रॉब्लम ठीक नहीं करी, बस थोड़ी देर के लिए सुखी दुखी, दुख हटा के सुख के अंदर भोग करने लग गए। कभी दुख का भोग करते हैं, कभी सुख का करते हैं। प्रॉब्लम को जहां वो एग्जिस्ट करती थी, I plus X equal C, उसको आपने रिजॉल्व नहीं किया, उसको आपने ठीक नहीं किया, बस खुद को थोड़ी देर के लिए भुलावे में डाल दिया, तो उसको जीत कहेंगे क्या? तो पूर्ण, पूर्णता, कंप्लीटनेस बाहर से आज तक किसी की नहीं आई है तो हमारी कैसे आएगी?
कंडीशनिंग्स कि लोग समझदार हों, ये सबसे बकवास कंडीशनिंग है हम सबके जीवन में, सबसे बेतुकी एब्जर्ड कंडीशनिंग कि हम तमस और रजस की अधिकता वाले लोगों में समझदारी की अपेक्षा करते हैं, सत्व की अपेक्षा करते हैं, जो आपको बहुत ही क्लियरली नजर आ रहा होता है, आप दूसरे को समझा नहीं सकते हो। घंटों आर्गुमेंट कर लो, दिनों दिन आर्गुमेंट्स कर लो, समझाने की चेष्टा कर लो, वो वापस वापस आके अपने गाने गाने लग जाते हैं, वही पुरानी बातें दोहराने लग जाते हैं और उसी तरह का व्यवहार बार-बार करने लग जाते हैं। आपकी जिम्मेदारी नहीं है दूसरों को बदलना, आपकी केवल ये जिम्मेदारी है कि अपने को बदलना, अपने को अपने बेस्ट वर्जन में रखना सदा, और या ये कहें कि प्रयत्न पूरी तरह करना, कोशिश में कहीं कमी ना हो। तो जो भी ये सोसाइटी ने आपके मनों में धारणाएं कि ये गलत है, वो ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए, वैसा नहीं होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, छोड़ दो। आपका एक काम है मुक्ति, आपका एक काम है अनन्य भक्ति, परम संतोष। मन में कोई कटुता नहीं, कोई वैर नहीं, सबको क्षमा कर दिया, जो भी हुआ एक्सेप्ट किया। एक्सेप्टेंस को जीवन में उतारना, समर्पण को जीवन में उतारना, ये काम है। लोगों को बदलना काम नहीं है। अब इतना टाइम नहीं है हमारे पास। और हमारा टर्न अराउंड क्या है कि खुद को बदलें, दूसरे समझदार हो नहीं, टर्न इट अराउंड. मेरे को समझदारी दिखानी है, मेरे को बड़प्पन दिखाना है, मेरे को दया, करुणा, क्षमा में जीना है, मेरा दिल प्रेम से, अकारण प्रेम से, अकारण आनंद से भरा हो, मैं कुतर्की ना करूं, मैं हठधर्मिता न करूं, मैं मोहग्रसित न हूं, मैं सिंपैथी सीकर ना हूं। दूसरे हैं तो ब्लेस देम, पीछे हट जाओ, हमको उलझना नहीं है। अर्जुन एक योद्धा है, वो ठीक है, उसका धर्म है उलझना, युद्ध करना। हम लोग योद्धा नहीं हैं, हम में से ज्यादातर लोग ब्राह्मण वृत्ति के हैं।
जो अध्यात्म को जीवन में उतारना चाहता है वो ब्राह्मण है। हमको उलझना नहीं है किसी से, तीर की तरह अपने गोल की तरफ जाना है। वो कल परसों बात हो रही थी ना कि एक पत्ता है तूफान में, इधर उधर आगे पीछे, उसको पता ही नहीं है क्या क्या कर रहा है, कहाँ जाना है। और उसी तूफान में एक तीर है। तूफान तो चलेगा ही जिंदगी में, कुछ ना कुछ तो होगा ही। कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है पूरे ब्रह्मांड में जिसकी जिंदगी में ये द्वंद्व न आते हों, सुख दुख, लाभ हानि, जय पराजय, मान अपमान। कोई प्यार कर रहा है, कोई प्यार नहीं कर रहा है, कोई बात समझ रहा है, कोई बात समझ नहीं रहा है। ये सबके जीवन में आएंगे ही आएंगे। ये तूफान चलेगा, उसके बावजूद भी तीर अपनी, अपनी दिशा में जा रहा है, अपने टारगेट की तरफ बढ़ रहा है, द्रुत गति से बढ़ रहा है। वो हमारा धर्म है, दूसरों को बदलना हमारा बिजनेस नहीं है। दोबारा से बुद्धा की वही saying, you haven't come in this world to change the world, you have come here for awareness, for freedom, for bhakti, for अनन्यता, समर्पण, सत्य। इससे बड़ी कोई बात नहीं है। एक बार मंत्रों को रिवाइज कर लेते हैं। शुद्धानंद शुद्ध दृष्टि, सर्वत्र परमात्मा, सिया राम मैं सब जग जानी, करहु प्रणाम जोरी जुग पानी। हाथ जोड़कर सबको प्रणाम, सिया राम मैं सब जग जानी। वासुदेव सर्वमिति, वासुदेव सर्वत्र वासुदेव, एक ज्योत सर्वव्यापक। शुद्धानंद जागृत समता, जो भी परिस्थिति हो, मेरे को आनंद में रहना है, मेरे को समता में रहना है। ये तूफान चलेगा ही, चीज आसपास कुछ ना कुछ तो होगा ही। अब मुझे ये महत्व देना बंद कर देना है। ये जो महत्व बुद्धि है ना मन में मेरे, ये मैंने छोड़ दी। संसार को नहीं देना, सत्य को, परमात्मा को, अपनी साधना को, इसको महत्व देना है। शुद्धानंद पूर्ण समर्पण, टोटल एक्सेप्टेंस। शुद्धानंद शांत पूर्णता, मैं पूर्ण हूं अभी यहीं। कोई व्यक्ति, कोई वस्तु मेरा एक्स फैक्टर अब है नहीं। I equal C, I am complete right now, right here. अब मैं अपना धर्म निभाऊंगी, अपना धर्म निभाऊंगा।
बड़ी खुशी से, बड़े प्रेम से। शुद्धानंद, अकारण प्रेम, करुणा सबके प्रति। जो लोग हमसे घृणा भी कर रहे हैं, हमको वापस घृणा नहीं करनी है। जो दुश्मनी मान रहे हैं, हमको नहीं माननी है। हमको बस ब्लेसिंग्स देनी है, हाथ जोड़ने हैं और उनके प्रति भी क्षमा, करुणा, एक्सेप्टेंस रखनी है। अपना मन खराब नहीं होने देना है। और कब करना है? अभी, यहीं, सर्वदा। Each moment is the most auspicious moment of my life. इससे बढ़िया, इससे मंगल समय हो नहीं सकता। ये एक, दोबारा से कहता हूं, ये गलत वहमी है कि भविष्य में जाके कुछ मंगल समय आएंगे, बढ़िया समय आएगा, या भूत में बढ़िया हुआ करता था। ये मन आपको बहकावे में रख रहा है। ये वर्तमान सर्वोत्तम है, वर्तमान सर्वोत्तम है। इसी विचार के साथ हम अभी भगवान को प्रणाम करते हैं और उनसे प्रार्थना करते हैं कि उनके चरणों में हमारी अनन्य भक्ति हो, शुद्ध भक्ति, और हमारा ज्ञान वैराग्य सुदृढ़ हो। ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत्।